Hi everyone, welcome to the YouTube channel of Government Girls College Taranagar once again. इस वीडियो में हम देखेंगे एपिस्टेसिस क्या होता है और इसके डिफरेंट टाइप्स। सो एपिस्टेसिस के अंदर क्या होता है? एपिस्टेसिस के अंदर एक जीन किसी दूसरे जीन के इफेक्ट को मास्क करता है और ये दोनों जो जीन्स होते हैं ये डिफरेंट लोसाई के ऊपर प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि दो टाइप के जीन्स होंगे, एक वो जीन होगा जो दूसरे जीन के इफेक्ट को मास्क करता है या फिर हाइड करता है, और दूसरा वो जीन होगा जिसके इफेक्ट को मास्क किया जाता है। तो इस प्रकार दो टाइप के जीन होते हैं, एपिस्टेटिक जीन और हाइपोस्टेटिक जीन। एपिस्टेटिक जीन वो होता है जो कि मास्किंग करता है और हाइपोस्टेटिक जीन वो होता है जिसके इफेक्ट को मास्क किया जाता है। तो ये जो एपिस्टेसिस जो होता है एक, एक टाइप का नॉन एलेलिक इंटरेक्शन होता है। नॉन एलेलिक, नॉन एलेलिक का मतलब ये है कि जैसे अगर हम बात करें कोई जीन अपने पास ए, तो जैसे मान लें इसके दो वेरिएंट है, कैपिटल ए और स्मॉल ए। अब कोई दूसरा लोकस है जिसके ऊपर कोई दूसरा एलील प्रेजेंट है, फॉर एग्जांपल कैपिटल बी या फिर स्मॉल बी, कोई भी ऑप्शन हो सकता है। तो यहाँ पे जो कैपिटल बी जो होता है या फिर स्मॉल बी जो होता है, ये कैपिटल ए या फिर स्मॉल ए के इफेक्ट को मास्क कर देता है। तो ये इनके जो दोनों के लोकस जो है वो डिफरेंट है, इसलिए हम इस टाइप के इंटरेक्शन को क्या बोलते हैं, non allelic, non allelic gene interaction. तो ये recessive भी हो सकता है और Dominant भी हो सकता है। तो पहले हम देख लेते हैं recessive एपिस्टेसिस। तो recessive एपिस्टेसिस जो होता है इनको सप्लीमेंट्री जीन्स भी कहा जाता है, और इसका जो रेशियो आएगा वो कितना आएगा, nine is to three is to four ratio. तो चलिए देख लेते हैं, इसको एग्जाम्पल से समझेंगे। लेब्राडोर रिट्रीवर्स जो डॉग्स होते हैं इनके कोट का जो कलर होता है, इनके हेयर का जो कलर होता है, इसके अंदर recessive एपिस्टेसिस देखने को मिलता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो डिफरेंट टाइप के कोट कलर्स होते हैं, डिफरेंट टाइप के कोट कलर्स को डिटरमाइन किया जाता है दो डिफरेंट लोकस के ऊपर प्रेजेंट जीन्स के द्वारा। तो ये जो डिफरेंट लोकस के ऊपर जो जीन्स प्रेजेंट है, इनके इंट्रैक्शन, इनका जो इंट्रैक्शन है ये क्या करेगा, हेयर कलर को डिटरमाइन करेगा। तो इनमें से जो एक लोकस होता है इस पे जो जीन प्रेजेंट होते हैं वो तो क्या करते हैं कि पिगमेंट के टाइप को डिटरमाइन करते हैं, और सेकंड लोकस के ऊपर जो जीन प्रेजेंट होता है वो क्या करता है, पिगमेंट के डिपोजिशन को डिटरमाइन करता है। तो पिगमेंट को डिटरमाइन करने के लिए दो टाइप के जीन्स यहाँ पे होते हैं, कैपिटल बी और स्मॉल बी। तो कैपिटल बी क्या करता है, ब्लैक कलर का पिगमेंट बनाता है, और स्मॉल बी क्या करता है, ब्राउन कलर के पिगमेंट को एनकोड करता है। और दूसरे एलील जो होगा, जो सेकंड लोकस के ऊपर जो एलील प्रेजेंट होगा वो क्या करेगा, तो डार्क, ये जो दोनों जो डार्क कलर है ब्लैक या ब्राउन, इसके डिपोजिशन को हेयर के शाफ्ट के अंदर इफेक्ट करेगा, हेयर के शाफ्ट के अंदर इसके डिपोजिशन के लिए रेस्पॉन्सिबल होगा। तो इस जीन को हम डिनोट कर रहे हैं ई से। तो कैपिटल ई जो होता है ये क्या करता है, डार्क पिगमेंट को डिपॉजिट करने के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। और स्मॉल ई जो होता है ये क्या करता है, ये डिपोजिशन को प्रिवेंट कर देता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो कैपिटल ई है ये डोमिनेंट है, स्मॉल ई है ये क्या है, Recessive है। तो ये वाली जो कंडीशन है स्मॉल ई स्मॉल ई, जब ये आ जाएगी तब क्या होगा, ब्लैक अथवा ब्राउन पिगमेंट का डिपोजिशन नहीं हो पाएगा और आपके जो हेयर है वो कैसे होंगे, येलो कलर के। तो यहाँ पे जो स्मॉल ई स्मॉल ई जो कॉम्बिनेशन होता है ये क्या करता है, ये कैपिटल बी अथवा स्मॉल बी के इफेक्ट को, अ, मास्क कर देता है, हाइड कर लेता है। इसलिए ये जो कॉम्बिनेशन है ये कैसा है, ये एपिस्टेटिक है और इसके साथ अगर कैपिटल बी या स्मॉल बी प्रेजेंट होगा तो वो कैसा हो जाएगा, हाइपोस्टेटिक। तो इसको हम क्रॉस के द्वारा समझ लेते हैं। तो फॉर एग्जांपल हमने एक होमोजाइगस ब्लैक लैब्राडोर लिया है, इसकी ब्रीडिंग हम करवाएंगे येलो से। यहाँ पे जो आपका येलो है ये small B small B small E small E है, तो इसका हम ब्रीडिंग करवाते हैं। तो इनसे जो गैमेट्स बनेंगे वो क्या होंगे, एक ही टाइप के होंगे। ब्लैक से गैमेट बनेंगे with capital B capital E और येलो से बनेंगे with small B small E. तो इसका जो एफ वन है, एफ वन जो हाइब्रिड होगा इसका जीनोटाइप क्या होगा, कैपिटल बी स्मॉल बी और कैपिटल ई स्मॉल ई। इसके पास कैपिटल बी है, अब कैपिटल बी जो है ये स्मॉल बी के ऊपर डोमिनेंट है, इसलिए पिगमेंट किस टाइप का बनेगा, ब्लैक टाइप का। दूसरा कैपिटल ई है और स्मॉल ई है, कैपिटल ई स्मॉल ई, तो कैपिटल ई जो है ये स्मॉल ई के ऊपर डोमिनेंट है, इसलिए कैपिटल ई का इफेक्ट क्या है, ये पिगमेंट को डिपॉजिट करेगा। तो इस वजह से ब्लैक पिगमेंट बन रहा है, उसका डिपोजिशन हो रहा है, इसलिए एफ वन हाइब्रिड्स कैसे होंगे, ब्लैक कलर के होंगे। अगर हम इसका इंटरक्रॉस करवाएं तो चार टाइप के गैमेट्स बनेंगे, capital B capital E, capital B small E, small B capital E और स्मॉल बी स्मॉल ई। तो चलिए इसके डिफरेंट कॉम्बिनेशंस देख लेते हैं। पहला है capital B capital B capital E capital E. Capital B present है, ब्लैक पिगमेंट बनेगा, कैपिटल ई इसके डिपोजिशन करेगा, कलर कैसा होगा, black. Capital B capital B capital E small E black, capital B small B capital E capital E black, capital B small B capital E small E black, capital B capital B capital E small E, ये भी कैसा होगा, black. Capital B capital B small E small E. अब यहाँ पे पिगमेंट तो ब्लैक बनेगा क्योंकि आपके पास कैपिटल बी प्रेजेंट है, लेकिन यहाँ पे दूसरा जो कॉम्बिनेशन है स्मॉल ई स्मॉल ई, ये कैसा हो गया, ये हो गया एपिस्टेटिक। तो ये ब्लैक पिगमेंट का डिपोजिशन यहाँ पे नहीं होगा, इसलिए ये जीनोटाइप है, कैसा कलर प्रोड्यूस करेगा? येलो। उसके बाद अगले कॉम्बिनेशन की बात करें, capital B small B, capital E small E, black, क्योंकि कैपिटल बी भी है, कैपिटल ई भी है। Capital B small B, small E small E, small E small E फिर से आ गया, तो ये क्या करेगा? ये कलर प्रोड्यूस होने नहीं देगा। तो यहाँ पे क्या होगा? येलो कलर के हेयर्स देखने को मिलेंगे। Capital B small B, capital E capital E दोनों प्रेजेंट है तो कलर होगा black. Capital B small B, capital E small E, तो इसका कलर भी कैसा होगा? Black. Small B small B, capital E capital, तो यहाँ पे small B small B present है, तो इसकी वजह से कौन सा पिगमेंट प्रोड्यूस होगा? ब्राउन। और कैपिटल ई आपके पास प्रेजेंट है तो ये क्या करेगा? ब्राउन पिगमेंट का डिपोजिशन करेगा, तो इसलिए यहाँ पे हेयर कलर कैसा आएगा? Brown. Small B small B, small E capital E small E, तो इसका कलर भी कैसा होगा? ब्राउन, क्योंकि आपके पास स्मॉल बी स्मॉल बी है और कैपिटल ई प्रेजेंट है। Capital B small B, capital E small E, तो दोनों प्रेजेंट है, कैपिटल बी भी है कैपिटल ई भी है, तो black. Capital B small B, small E small E, small E small E फिर से आ गया, तो कोई सा भी एलील प्रेजेंट है, कैपिटल बी या स्मॉल बी, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये कैसे होंगे? येलो कलर के होंगे। Small B small B, capital E small E, brown होगा। Small B small E, sorry small B small B, small E small E, तो ये कैसा होगा? येलो। तो यहाँ पे सिंपल सा इसको आप याद रख सकते हो कि ब्लैक पिगमेंट जो है इसके लिए कैपिटल बी होना चाहिए, और डिपोजिशन कब होगा? जब कैपिटल ई प्रेजेंट होगा, तो एटलीस्ट एक कैपिटल बी, एटलीस्ट एक कैपिटल ई, तो ब्लैक ऐसे ऑफस्प्रिंग्स कितने होते हैं? Nine. Small B small B, उसके बाद कैपिटल ई, तो ब्राउन के लिए कैपिटल ई होना ही होना चाहिए, कैपिटल ई तो होना ही होना चाहिए, और ब्राउन के लिए आपके पास दूसरा कॉम्बिनेशन कौन सा है? स्मॉल बी स्मॉल बी, तो ये आपके थ्री कैसे होंगे? ब्राउन। अब हम बात करें स्मॉल ई स्मॉल ई वाले कॉम्बिनेशन की, तो कैपिटल बी पहला कॉम्बिनेशन, कैपिटल बी और आगे कोई भी एलील है, कैपिटल बी या small B, small E small E, तो ऐसे तीन ऑफस्प्रिंग्स होते हैं, ये कैसे होंगे? ये येलो होंगे। उसके बाद small B small B small E, ये भी कैसा होगा? येलो। तो इस प्रकार चार की क्या हो गए? येलो, नाइन ब्लैक, थ्री क्या हो गए? ब्राउन। तो रेशियो कितना है? Nine, nine is to three is to four. तो ये हम जीनोटाइप के रेस्पेक्ट से बात कर रहे हैं, अपना नॉर्मल जो रेशियो वो nine is to three is to three is to one आता है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे कितना आ गया? Nine is to three is to four. तो ये क्या है आपका? Recessive epistasis. हम जितने भी क्रॉसेस पढ़ेंगे एपिस्टेसिस के या जो भी है recessive epistasis, dominant epistasis, duplicate genes, collaborator genes, inhibitor genes, तो इसके अंदर हम इसी टाइप से इस इक्वेशन टाइप में इसको देख लेंगे। तो अपना जो नॉर्मल रेशियो है nine is to three is to three is to one, वो किस प्रकार से डिफरेंट होगा, उसके अंदर ऐसी कौन सी ऑफस्प्रिंग्स है जिनका फिनोटाइप डिफरेंट हो जाएगा और जिसकी वजह से आपका जो रेशियो है nine is to three is to three is to one से डिविएट हो जाएगा।
उसके दूसरा है Dominant Epistasis. तो इसका रेशियो कितना होता है? Twelve is to three is to one. तो इसमें क्या होता है कि यहाँ पे जो Dominant एलील होता है, किसी जीन का Dominant एलील, फॉर एग्जांपल हम बात कर रहे हैं एक जीन की, कैपिटल ए स्मॉल ए हो सकता है, दो इसके वेरिएंट्स हो सकते हैं। तो जीन ए जो है इसका जो वेरिएंट है कैपिटल ए, ये क्या करेगा, दूसरे जीन के जो एलील्स हैं इनके इफेक्ट को मास्क कर देगा। तो जैसे फॉर एग्जांपल हम बात कर रहे हैं बी की, तो कैपिटल बी हो या फिर स्मॉल बी, तो इसके इफेक्ट को मास्क कर देगा। तो इस टाइप के एपिस्टेसिस को हम क्या बोलते हैं, Dominant Epistasis. तो वहाँ पे हमने देखा पीछे वाले केस के अंदर कि अपने पास जो कॉम्बिनेशन था ये क्या था, ये एपिस्टेटिक था। और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आपका जो कैपिटल ए वाला कॉम्बिनेशन है, तो कैपिटल ए कैपिटल ए फिर कैपिटल ए स्मॉल, ये कैसा होगा, एपिस्टेटिक होगा। तो इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है fruit colour in summer squash. तो समर स्क्वैश का जो फ्रूट कलर है इसको डिटरमाइन किया जाता है दो एलील्स के द्वारा। दो एलील्स इसको डिटरमाइन करते हैं और ये एलील्स कौन कौन से हैं, पहला है कैपिटल वाई। अगर कैपिटल वाई प्रेजेंट है तो आपके फ्रूट का कलर कैसा होगा, येलो। अगर स्मॉल वाई प्रेजेंट है तो कैसा होगा, ग्रीन कलर। अब दूसरे किसी लोकस के ऊपर एक जीन और होता है जिसका नाम होता है कैपिटल डब्ल्यू, और ये क्या करता है, इन दोनों जीन्स के इफेक्ट को मास्क कर देता है, ठीक है। और इसकी वजह से जो फ्रूट है वो कैसे अपीयर होंगे, वाइट अपीयर होंगे। तो यहाँ पे हम बात करें कैपिटल डब्ल्यू जो है ये एपिस्टेटिक है, किसके ऊपर, कैपिटल वाई या स्मॉल वाई के ऊपर। तो कैपिटल वाई की वजह से कलर कैसा आता है, येलो, और स्मॉल वाई की वजह से कलर कैसा आता है, ग्रीन। तो अगर कहीं पे कैपिटल डब्ल्यू आ गया इनके साथ इस कॉम्बिनेशन में, तो वो क्या कर देगा, इनके इफेक्ट को मास्क कर देगा और फ्रूट कैसे अपीयर होंगे, वाइट अपीयर होंगे। तो इसको हम एक क्रॉस की सहायता से समझ लेते हैं। तो फॉर एग्जांपल हमने दो, दो टाइप के प्लांट लिए। जो फर्स्ट प्लांट अपना इसके फ्रूट कलर है वाइट, क्योंकि इसमें कैपिटल डब्ल्यू प्रेजेंट है, और दूसरा हमने जो लिया है इसके फ्रूट कलर कैसे है, ग्रीन। तो ग्रीन क्यों है, क्योंकि यहाँ पे स्मॉल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू है, इसलिए आगे जो भी जीन है उसका इफेक्ट यहाँ पे देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे स्मॉल वाई स्मॉल वाई है तो कलर कैसा आएगा, ग्रीन कलर आएगा। तो एक बात हम कर लेते हैं कि कैपिटल वाई जो है ये इन दोनों जीन्स के ऊपर Dominant है, तो सॉरी Dominant नहीं बोलेंगे, एपिस्टेटिक है। और कैपिटल वाई जो है ये क्या है, स्मॉल वाई के ऊपर Dominant है। तो अगर कैपिटल वाई और स्मॉल वाई में से कोई दोनों प्रेजेंट है तब इफेक्ट किसका आएगा, कैपिटल वाई का आएगा, मतलब येलो कलर के फ्रूट होंगे। और डब्ल्यू क्या करेगा, कैपिटल डब्ल्यू दोनों ही जीन्स के इफेक्ट को मास्क कर देगा। तो चलिए देख लेते हैं। तो हमने वाइट फ्रूट वाले प्लांट का क्रॉस करवाया ग्रीन फ्रूट वाले प्लांट से, तो दोनों से जो गैमेट्स बनेंगे एक ही टाइप के बनेंगे। और जो एफ, एफ वन जो ऑफ स्प्रिंग्स आएंगे उनका genotype capital W small W, capital Y small Y. तो ये कैसे होंगे, ये वाइट होंगे क्योंकि कैपिटल डब्ल्यू प्रेजेंट है और ये कैसा है, एपिस्टेटिक है। इसका इंटरक्रॉस करवाते हैं तो जो एफ टू जो जनरेशन आए इसके अंदर किस टाइप का हमें कैसा हमें फिनोटिपिक रेशियो देखने को मिलेगा वो देख लेते हैं। तो फर्स्ट जो कॉम्बिनेशन है capital W capital W capital Y capital Y. अब यहाँ पे ध्यान रखने लायक बात यह कि अगर कहीं पे एक भी कैपिटल डब्ल्यू आ गया तो वो कैसा होगा, वाइट होगा, मतलब वो कैपिटल वाई और स्मॉल वाई के जीन के इफेक्ट को मास्क कर देगा, उसको अपीयर ही नहीं होने देगा। दूसरा combination capital W capital W capital Y small Y. इसी प्रकार से ये जो सारे कॉम्बिनेशन हैं जहाँ पे एटलीस्ट एक कैपिटल डब्ल्यू है तो ये सारे के सारे कैसे होंगे, आपको वाइट देखने को मिलेंगे। इसी हम अगले कॉम्बिनेशन की बात करते हैं, small W small W capital Y capital Y. तो स्मॉल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू आ गया तो ये कॉम्बिनेशन जो है ये एपिस्टेटिक नहीं है। तो आगे जो कॉम्बिनेशन है कैपिटल वाई कैपिटल वाई, तो ये क्या करेगा, येलो कलर प्रोड्यूस करेगा। उसके बाद small W small W capital Y small Y, ये भी कैसा होगा, yellow. Small W small W capital Y small Y yellow. और एक कॉम्बिनेशन कैसा होगा, green, small W small W small Y small Y. तो इसके फिनोटिपिक रेशियो को समझते हैं। तो capital W capital Y first जो है ये अपने पास नाइन होते हैं, कैसे होंगे, वाइट होंगे। दूसरा capital W small Y small Y, ऐसे अपने पास तीन होते हैं, ये भी कैसे होंगे, वाइट होंगे, क्योंकि दोनों के अंदर ही क्या है, कैपिटल डब्ल्यू प्रेजेंट है, तो इसलिए आपके पास वाइट वाले कितने हो गए, ट्वेल्व। इसके बाद small W small W capital Y, और ऐसे अपने पास तीन होते हैं, ये कैसे होंगे, येलो। यहाँ पे कैपिटल डब्ल्यू है, ये येलो कलर के पिगमेंट को एनकोड करेगा, और small W small W epistatic है नहीं तो ये येलो हो गया। और small W small W small Y small Y, तो ये कैसा है, ये एक जो है ये ग्रीन होगा। इस प्रकार Recessive एपिस्टेसिस के अंदर रेशियो कितना आता है, nine is to three is to four, और Dominant Epistasis के अंदर कितना आता है, twelve is to three is to one. तो इसका बायोकेमिकल बेसिस हम पढ़ते हैं Dominant Epistasis का। तो हम मानते हैं कि अपने पास जो कंपाउंड ए है जो कि वाइट कलर का है, ये कन्वर्ट होगा। कन्वर्ट होके क्या बनाएगा, ग्रीन कलर का, और ग्रीन जो है किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, कंपाउंड सी के अंदर। कैसे होगा, तो जो फर्स्ट जो रिएक्शन है अपनी जिसमें कंपाउंड ए कंपाउंड बी के अंदर कन्वर्ट हो रहा है, इसके लिए हमें एंजाइम वन चाहिए। तो एंजाइम वन जो है ये कब प्रोड्यूस होगा, जब अपने पास capit small W small W combination होगा। तो ऐसे प्लांट्स जिनका genotype small W small W है वो क्या करेंगे, एंजाइम फर्स्ट का सिंथेसिस करेंगे, और जो वाइट पिगमेंट है ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ग्रीन में। लेकिन जो कैपिटल डब्ल्यू प्लांट्स हैं जिनके अंदर एटलीस्ट एक कैपिटल डब्ल्यू है, तो कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल डब्ल्यू या फिर कैपिटल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू, ऐसे जीनोटाइप वाले प्लांट क्या करेंगे, एंजाइम वन के सिंथेसिस को इनहिबिट कर देंगे।
उसके बाद जो ग्रीन पिगमेंट है येलो में कैसे कन्वर्ट होता है, इसके लिए हमें क्या चाहिए, इसके लिए हमें चाहिए एंजाइम सेकंड। और एंजाइम सेकंड जो है ये कौन सा जीन एनकोड करता है, कैपिटल वाई। तो ऐसे प्लांट्स जिनका genotype capital Y capital Y या फिर कैपिटल वाई स्मॉल वाई होता है, वो क्या करते हैं, एंजाइम सेकंड का सिंथेसिस करता है, जो ग्रीन पिगमेंट को किसमें कन्वर्ट कर देता है, येलो के अंदर। ठीक है, लेकिन ऐसे प्लांट जिनका genotype small Y small Y होता है वो एंजाइम सेकंड का सिंथेसिस नहीं कर पाते हैं, और इस वजह से क्या होता है, जो ग्रीन कलर जो है ये येलो के अंदर कन्वर्ट नहीं हो पाता है, मतलब येलो पिगमेंट का सिंथेसिस नहीं हो पाता है। तो पहला अपने पास है कैपिटल डब्ल्यू और कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल वाई। तो कैपिटल डब्ल्यू एंजाइम फर्स्ट का सिंथेसिस नहीं होने देगा, ठीक है, तो इसके अंदर ना तो एंजाइम फर्स्ट बनेगा और ना ही एंजाइम सेकंड बनेगा। उसके बाद अगर हम बात करें दूसरे की, तो capital W small Y small Y, तो इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर भी एंजाइम वन और एंजाइम टू दोनों ही सिंथेसाइज नहीं होंगे। इसके बाद हम बात करें small W small W small Y small Y, अब इसके अंदर क्या होगा, एंजाइम वन तो सिंथेसाइज होगा लेकिन एंजाइम टू सिंथेसाइज नहीं होगा। और लास्ट कॉम्बिनेशन की बात करें हम, स्मॉल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू और capital Y capital Y capital Y या फिर कैपिटल वाई स्मॉल वाई, तो ये क्या करेगा, एंजाइम वन का भी सिंथेसिस करेगा और एंजाइम टू का भी सिंथेसिस करेगा। तो इस टाइप से एक कॉम्बिनेशन ऐसा है जो क्या करता है, दोनों टाइप के एंजाइम्स का सिंथेसिस करता है, और एक कॉम्बिनेशन ऐसा है जो केवल फर्स्ट का सिंथेसिस करता है, दो कॉम्बिनेशन ऐसे हैं तो जो किसी भी टाइप के एंजाइम का सिंथेसिस नहीं कर पाते हैं। तो इस प्रकार Recessive Epistasis के अंदर आपको रेशियो याद रखना है कि nine is to three is to four आता है, और Dominant Epistasis के अंदर रेशियो आता है twelve is to three is to one.